महिलाओं का you know एक एक रस होता है कि हाँ, मैं भी सजूँ, मैं भी संवरूँ।
बिल्कुल। हाँ।
आपने वो सब चीज़ें छोड़ दी और आप हिंदू धर्म और सनातन धर्म और भजन, कीर्तन, प्रवचन और हिंदू सभाओं में कैसे?
उम, सबसे पहले तो बहुत-बहुत धन्यवाद आपका मुझे यहाँ आमंत्रित करने के लिए।
जी।
बचपन से ही दादाजी कथा करते थे, परम पूजनीय आचार्य राम सजीवन मिश्रा जी, जिनके सानिध्य में मतलब हमारा रामानंदी संप्रदाय आपने सुना होगा, तो उसी संप्रदाय से दादाजी आते थे।
जी। जी।
तो राम कथा, भागवत कथा वो करते थे। घर में एक नियम था कि सत्संग होता है, तो एक छोटी-सी व्यासपीठ होती थी और लगभग भोजन के पश्चात अ, सब लोग, हमारे यहाँ भोजन ही लगभग 5 बजे हो जाता था। जैनिज़्म तो नहीं, लेकिन वैसा ही कुछ कल्चर चलता था जिसको आजकल लोग तथाकथित इंटरमिटेंट फास्टिंग जो बन करके आ गया, वो हमारे यहाँ पहले से चला आता था। भोजन के पश्चात सब बैठते थे थोड़ी देर, चलो अब सत्संग करना है। तो दादाजी आधा घंटा 1 घंटा अध्याय सुनाते थे और जब सब चले जाते थे तो मैं बोलती थी अब आप उतरो मैं बैठूंगी। तो मैं 3-4 साल की थी, टूटी-फूटी कहानियाँ जो याद रहती थी वो बताती थी।
हुँ।
तो दादाजी को समझ में आ गया इसको बहुत इंटरेस्ट है, इसका कुछ यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। तो उन्होंने मुझे पढ़ाना प्रारंभ कर दिया। तो मैं उनके साथ सुनती गई, फिर वो आसपास कथाएँ होती थी तो लेके जाती थी। तो मैं 6 वर्ष की उम्र में मैंने पहली कथा की, फिर उसके बाद मैं बढ़ती गई।
वाह!
तो अ, भागवत कथा का प्रारंभ वहाँ से हो गया था, पर दुर्भाग्य कुछ ऐसा हुआ कि जब मैं स- 8 या 9 वर्ष की हुई तो मेरे दादाजी नहीं रहे। वो मेरे लिए सब कुछ थे और ट्रेन एक्सीडेंट में जब उनका स्वर्गलोक गमन हुआ तो मुझे लगा कि अब कौन है, शायद ये ख़त्म। परंतु दादाजी ने कहा था कि बेटा भागवत कथा, राम कथा तो साथ है ही, तुम्हें हिंदुओं को जगाना है, क्योंकि राम मंदिर का एक जो विषय है उस समय बहुत ज़्यादा चल रहा था। और तो उन्होंने कहा कि कुछ भी करके हिंदुओं को जगाना है। मैंने कहा कि ठीक है, अगर मुझे किसी ने कथा नहीं करने दी तो मैं वृंदावन भाग जाऊंगी, क्योंकि पिताजी तो पीछे पड़े ही थे कि पा-, पढ़ो लिखो, ये हो गया तुम्हारा ड्रामा बहुत, तुमको तो डॉक्टर बनना है। बचपन से फ्रेम कर दिया जाता है ना बच्चों के माइंड में कि तुमको डॉक्टर बनना है, इंजीनियर। कभी बच्चों से पूछा भी नहीं जाता कि आपको क्या बनना है।
हुँ।
मैंने थोड़ा डराया धमकाया, उनको भी लगा छोटी बच्ची है कुछ गलत कदम ना उठा ले, तो उन्होंने कहा कब तक करेगी, चलो 14-15 साल की उम्र तक और देख लेते हैं इनका।
हुँ।
उनको क्या पता था 13 साल की उम्र में तो मैं इतना फेमस हो गई कि उन लोगों को लगा कि चलो अब तो ये हमारे हाथ से निकल चुकी है।
गई। हुँ।
फिर म-, पिताजी थोड़े दिन तक गए, फिर बड़े भाई गए, फिर संघ से जुड़ गई। तो ऐसे हमारी यात्रा प्रारंभ हुई। मैं ऐसा ये बात मानती हूँ कि मेरे अंदर ऐसी कोई क्वालिटी नहीं थी या कोई विशेषता नहीं थी जिससे मैं इस क्षेत्र में आ जाऊँ। वो परमात्मा है ना, वो कुछ ना कुछ किसी को चुन लेता है। और मेरे कुछ पूर्व जन्म के अच्छे कर्म थे, परिवार का सानिध्य था, सपोर्ट था, तो ऐसे मैं यहाँ पे आ गई।
आसान भाषा में समझाएँ तो बीज है, चाहे कंकर जैसा दिखता हो पर उससे पौधा निकलेगा क्योंकि वो गहरे में बहुत पौधा ही है, है ना? तो सनातन का एक पौधा हमारे साथ बैठी हुई है।
<laughs>